बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to Esquared Academy. आज की क्लास से हम इंशाल्लाह इकोनॉमिक्स का कोर्स स्टार्ट करने जा रहे हैं। ये बिगनर्स से लेकर आगे तक हमारे स्कूल लेवल या कॉलेज लेवल के जो स्टूडेंट्स हैं वो सब इससे स्टडी कर सकते हैं। ऑलमोस्ट इसमें सारी चीज़ें कवर होंगी जो हर कोर्स में होती हैं, लेकिन ये कोर्स जो फोकस्ड है वो ओ लेवल्स की इकोनॉमिक्स पे है। ए लेवल्स वाला भी फ़ायदा उठा सकता है, नाइन्थ का कोई बच्चा वो भी उसके कोर्स का जो जो हिस्सा है इसमें उसका फ़ायदा उठा सकता है, लेकिन बेसिक्स तो सबने ही पढ़नी है ताकि इकोनॉमिक्स क्लियर हो। उमूमन कॉमर्स के बच्चों को सबसे मुश्किल subject इकोनॉमिक्स ही लगता है या सबसे बोरिंग। बिलीव मी ये सबसे इंटरेस्टिंग subject है, एक दफ़ा समझ में आ जाए। शुरू में लगता है कॉमर्स के बच्चों का अकाउंटिंग बड़ा इंटरेस्टिंग subject है, हाँ वो भी है, लेकिन वो एक वो एक स्पेसिफिक सेट ऑफ कैलकुलेशंस के ऊपर मबनी है। लेकिन इकोनॉमिक्स जो है वो थोड़ा बहुत ग्रैंड subject है और एक्चुअली ये साइंस है। Economics in itself is a science, human behaviour को स्टडी करता है इकोनॉमिक्स। लेकिन ये सारी बातें हमारी आगे क्लियर होंगी जब हम कोर्स के अंदर थोड़ा डीप जाएंगे। फिलहाल हम शुरुआत करते हैं कोर्स की लफ्ज़ इकोनॉमिक्स से। इकोनॉमिक्स से या इकॉनमी से ये वर्ड्स हम सुनते हैं, जैसे एक बॉलर है, यार इसकी इकॉनमी बहुत अच्छी है, यार हमारे मुल्क की मईशत, इकॉनमी को उर्दू में मईशत कहते हैं, यार हमारी मुल्क की मईशत जो है वो बड़ी ख़तरे में है, मतलब डॉलर का जो कन्वर्जन रेट है वो बहुत महंगा पड़ रहा है रुपी में, बहुत ख़राब होता जा रहा है हमारा एक्सचेंज रेट, तो मईशत को बहुत नुकसान पहुँच रहा है वगैरह वगैरह। इस तरीके से economics as a field of subjects subject आप पढ़ते हैं, ये पूरा एक एरिया ऑफ स्टडी है। इस वर्ड का मतलब क्या है देखें, आप अपने जहन के अंदर बिठाने के लिए आप सिंपल डेफिनेशन इसकी ये रखें, कम से कम रिसोर्स को यूज़ करते हुए ज़्यादा से ज़्यादा हम बेनिफिट जनरेट कर सकें। मिसाल के तौर पे एक बॉलर है जिसने कम से कम रन खा के ज़्यादा से ज़्यादा विकेटें ले लिया, ज़्यादा से ज़्यादा ओवर निकाल लिया। पूरा मैच में दस ओवर अगर एक बॉलर को मिलते हैं फिफ्टी ओवर्स के मैच में, तो उसने दस ओवर निकाल लिया और सिर्फ तीस रन दिए, तो इसकी इकॉनमी कहलाई थ्री रन पर ओवर, जो कि इसका रन रेट है। दूसरा कोई बॉलर है वो उसने चालीस रन दिए, तो वो इतना इकोनॉमिक नहीं कहलाया, उसने अब दस ओवर में चालीस रन दिए, देखा जाए तो वो भी इकोनॉमिक है कि यार दस ओवर में साठ बॉलें तो कम से कम होती हैं, उसने चालीस रन दिए तो he is economic, but still उससे पहला वाला जो बॉलर था जिसने पूरे दस ओवर में तीस रन दिए वो और इकोनॉमिक हुआ। इसी तरीके से अगर मैं आपको एक चमड़े का पीस दूं, एक स्क्वायर फुट चमड़े का पीस दूं, आप उससे क्या करो, एक छोटा सा वॉलेट बना लो, एक और बंदे को वही चमड़े का पीस दूं, वो उससे छोटा सा वॉलेट बना ले, फिर उसकी साइड की बची हुई पट्टियों से की चेन भी बना ले, तो वो आपसे ज़्यादा इकोनॉमिक हुआ, बिकॉज उसने कम सेम मटेरियल यूज़ किया और ज़्यादा आउटपुट जनरेट किया, ज़्यादा बेनिफिट जनरेट किया।
तो इस तरह से आप इकोनॉमिक्स को याद रखिएगा कि इकोनॉमिक्स स्टडी करती है कि कितने इनपुट पे कितना आउटपुट जनरेट हो रहा है, ठीक है। और इसी को लेकर पूरे ह्यूमन बिहेवियर को स्टडी करती है, इसी को लेकर पूरे प्राइसेस को स्टडी करती है कि किसी मुल्क में let's suppose football की प्राइस बनने की बहुत महंगी पड़ती है, किसी मुल्क में बहुत सस्ती पड़ती है, क्योंकि वो मुल्क मशीनों से बना रहा है और उस मुल्क में बिजली बहुत सस्ती है, जबकि ये वाला मुल्क जो है उसकी लेबर बना रही है फुटबॉल और लेबर के प्राइस बहुत महंगे हैं। तो लेबर के एक तो आवर्स लग रहे हैं, दो दो घंटे में शायद एक फुटबॉल बन रही है या एक घंटे में एक फुटबॉल बन रही है, वहाँ एक घंटे में पचास फुटबॉलें बन रही है क्योंकि वो मशीन बना रही है, तो वो ज़्यादा इकोनॉमिक फुटबॉल्स हुई। तो ये हम आगे जब इकोनॉमिक्स में देखेंगे इस तरह की बहुत सारी बातें आएंगी। ये खाली वर्ड का मतलब बताना था कि इकोनॉमिक्स स्टडी करती है कि कितने रिसोर्सेज के इनपुट पे कितना आउटपुट जनरेट हो रहा है। रिसोर्सेज मतलब जो भी हमारे ऐसे सारे असासे, ऐसी सारी अशिया, ऐसी सारी चीज़ें जिनको इस्तेमाल करके हम कोई चीज़ बना सकते हैं या उन रिसोर्सेज को खुद इस्तेमाल कर सकते हैं अपने फ़ायदे के लिए। अच्छा, इकोनॉमिक्स की स्टडी पे घुसने से पहले चंद चीज़ें, जैसे एक इंसान की सबसे पहले तो नीड होती है कोई, जब भी उसको कुछ प्रोड्यूस करके यूज़ करना हो, कंज्यूम करना या यूज़ करना एक ही बात है। जब भी उसको कुछ प्रोड्यूस करके या कुछ प्रोड्यूस हुआ हुआ जो मार्केट में अवेलेबल है वो यूज़ करना हो, वो क्यों करना होता है? क्योंकि उसकी नीड होती है कोई। मिसाल के तौर पे मैस्लो की हिरार्की ऑफ ह्यूमन नीड्स है ये, इसमें ये हमारा पहला चैप्टर है Nature of Economic Problem, उसमें हम ये मैस्लो की hierarchy of human need needs है। इसमें मैस्लो कहता है कि सबसे बेसिक इंसान की जो सबसे पहली नीड है वो है फूड। और ये अभी इनफरादी तौर पे सेल्फिश होकर सोचने वाली बात है कि मेरी अपनी नीड है फूड, वाटर और वार्मथ और रेस्ट, मतलब और ऐसा एनवायरनमेंट जिसके अंदर मैं अपना होम्योस्टेसिस डेवलप कर सकूं, मतलब ज़िंदा रह सकूं। आप ये समझे मेरी बॉडी का जो टेम्परेचर डेवलप रहना चाहिए, मतलब बहुत सर्द ममालिक में बैठा हूँ और मेरे पास कपड़े नहीं है तो मैं तो मरने जैसी हालत में जाऊँगा, तो मेरी तो सबसे बेसिक नीड भी पूरी नहीं हो रही कि मैं ज़िंदा रहने जितने तो एनवायरनमेंट में रहूँ और ज़िंदा रहने जितना खाना और पानी तो कर लूँ, सही। इसके बाद जो फिजियोलॉजिकल नीड्स, जो आपकी फिजिकल नीड्स है, उसके बाद अगर ये पूरी हो रही होती है ना एक इंसान की, फिर वो अगली नीड्स उसकी आती है, वो होती है सेफ्टी नीड्स। सेफ्टी नीड्स मतलब मेरी लाइफ को ख़तरा ना हो। दूसरी चीज़ ये सिक्योरिटी नीड्स कि यार मेरे पास एक सिक्योर इनकम हो, मतलब आज तो खाना मिल गया, कल भी मिले परसों भी मिले, तो उसके लिए स्टोर करना है मुझे, उसके लिए फ्रिज लेना है, या फिर उसके लिए मुझे अपनी इनकम सेव करनी है कि आज कमा रहा हूँ कल ना कमाऊँ तो मेरी हवाई रोज़ी है, मैं कल उस सेव इनकम में से खर्च कर सकूँ। इसी तरीके से मुझे एक ऐसा घर लेना है जहाँ के अंदर मैं सिक्योरिटी के साथ रह सकूँ, कोई मुझ पर अटैक ना कर जाए, मेरे पास ऐसे हथियार हों कि अगर मैं खुले में हूँ तो मुझे कोई अटैक करे तो मैं डिफेंड कर सकूँ अपने आप को। तो ये सारी सेफ्टी नीड्स में आती हैं, ठीक है। ये भी पूरी हो रही है एक इंसान की, खुद खा पी रहा है, मज़े कर रहा है और उसकी सेफ्टी नीड भी है कि सेफ भी रह रहा है। उसको फिर होता है कि यार रिलेशनशिप्स भी होने चाहिए लाइफ में।
वैसे तो इंसान पैदा रिलेशनशिप की वजह से ही होता है, लेकिन इन इटसेल्फ अगर वो इंडिविजुअलाइज हो जाए एक इंसान बाद में जाके, और वो खाना पीना उसका पूरा हो रहा है और वो सही से रह भी रहा है, फिर सोसाइटी में कोई मतलब सोशल होना चाहता है, वो चाहता है कि कोई उसका इर्द गिर्द लाइफ हो, कोई हो, लोग हों, तो वो फिर उसकी नीड होती है बिलोंगिंग्स की और लव नीड्स और रिलेशनशिप्स की नीड्स के आसपास के लोग उसको पहचाने, उसकी कोई रिकग्निशन हो। तो ये वाली नीड्स। और सोशल मीडिया पे भी अगर हम, हम ये सोचते हैं कि यार मैं तो इंडिविजुअल घर पे बैठता हूँ, मुझे कोई सोशल नीड्स नहीं है, मैं तो बस अपना खाना पीना पूरा हो जाए, तो सोशल मीडिया पे अगर मैं कुछ पोस्ट कर रहा हूँ तो वो मेरी सोशल नीड है, या मैं कुछ पोस्ट भी नहीं, क्योंकि लोग लाइक करेंगे तो एक सोशल नीड है ना, मेरी रिकॉग्निशन है। और मैं कुछ पोस्ट नहीं भी कर रहा, मैं कुछ देख भी रहा हूँ कि मैं अपनी सारी ज़िंदगी है मूवीज़ और कार्टून्स देख के गुजार रहा हूँ, तो वो भी तो किसी ने बनाया ना, तो वो भी तो कोई लोग है, तो एक तरह से आपका इंटरेक्शन तो है ना कि ह्यूमन से या ह्यूमन वर्क से। तो ये सारी नीड्स होती हैं। जब बंदा सेफ अपना पेट भर के बैठा है तो उसकी थर्ड नीड ये है। उसके बाद उसकी फोर्थ नीड आती है कि लोग उसको जान रहे, पहचान रहे, तो उसके बाद वो चाहते हैं कि मेरी रिकग्निशन रिस्पेक्टेबल हो, मेरी जॉब रिस्पेक्टेबल हो, मतलब मैं कमा तो लेता हूँ यार लेकिन रिस्पेक्ट वाली जॉब होनी चाहिए। फिर वो जाता है, कहता है भाई इंक्रीमेंट दो या मुझे ग्रोथ दो, तो उसके एम्प्लॉयर ने क्या किया कि भाई उसकी, उसकी डेजिग्नेशन ऊपर कर दी कि चलें अब आपसे आप, अब से आपने इतना अच्छा परफॉर्म किया तीन साल, आपका एक अलग से कमरा है, उस कमरे के आगे तख्ती लगी हुई है आपकी कि आप जनरल मैनेजर, तो वो उसकी सेल्फ एस्टीम नीड पूरी हो गई कि अब उसको लगा कि यार मेरी एक पोजीशन ऊपर हो गई है, अब मार्केट में एक रिस्पेक्टेबल मेरी पोजीशन आ गई, लोग पहचानेंगे और अच्छे से। तो ये उसकी रिस्पेक्ट नीड और सेल्फ एस्टीम नीड, अचीवमेंट्स की नीड, ये वाली होती है फोर्थ लेवल। फोर्थ लेवल पे पहुंचे हुए इंसान की भी नीड्स होती है, फिर वो फिफ्थ लेवल पे पहुंचना चाहता है। वो ये कि यार सेम लाइफ से फिर बोर होने लगता है, सोचता है यार मैं इतनी कूल लिविंग में हूँ, फिर वो देखता है क्या मेरा ज़िंदगी में कोई इम्पैक्ट है, क्या सेम टू सेम, ये तो ऐसे ही आया रहा, रोज़ ब-, मैं सब अफोर्ड कर लेता हूँ, अच्छी गाड़ी है, सब कुछ अफोर्ड कर लेता हूँ, लेकिन यार क्या फ़ायदा, कोई इम्पैक्ट ही नहीं है मेरा ज़िंदगी में। तो वो फिर सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की तरफ जा रहा होता है, मतलब अपने आप को रियलाइज़ कर रहा होता है। और जो इस लेवल तक पहुंच जाता है वो बड़ा लकी है कि इस लेवल को एक्सरसाइज कर रहा है अपनी ज़िंदगी में रहते हुए, कि वो अपने आप को ढूंढ पाता है और जिस पर्पज़ के लिए, जिन गिफ्ट्स के साथ वो बना, उस पर काम करते हुए आगे चलता है। तो मिसाल के तौर पे एक अच्छी जॉब पे, लेकिन उसको लगा कि यार नहीं, मेरा जो कैरियर है ना राइटिंग होना चाहिए, क्योंकि मैं रा-, राइटर अच्छा हूँ, जॉब तो मैं कर रहा हूँ एक मार्केटिंग की, लेकिन मैं राइटर बहुत अच्छा हूँ, उसमें लोग मुझे बहुत इज्जत देते हैं और मुझे मज़ा भी आता है, तो फिर वो छोड़ के राइटर बन जाता है और उसका इम्पैक्ट है दुनिया में उसकी राइटिंग का, तो वो सेल्फ एक्चुअलाइज्ड पर्सन कहलाया। इन तमाम नीड्स को जिस भी लेवल पे बंदा पूरा करने के लिए इंसान को रिसोर्सेज चाहिए होती हैं, और वो रिसोर्सेज क्या होती है, या तो रॉ फॉर्म में होती है, मतलब कच्ची फॉर्म में होती है। तो कच्ची फॉर्म में अगर रिसोर्सेज हैं, मिसाल के तौर पर मुझे पहनने के लिए अच्छे कपड़े चाहिए, तो वो पहले कॉटन उगता है, क-, कपास जिसे कहते हैं, कॉटन से फिर धागा बनता है, धागे से कपड़ा बनता है, कपड़े से वो सिलाई होके फिर हम तक पहुंचता है। तो या तो कच्चे कॉटन की सूरत में हो वो भी रिसोर्स कहलाए, या पूरे पैंट शर्ट, अ, बना बना एक जगह पड़ा हो वो भी रिसोर्स कहलाए। बस ये है कि ये वाली बिल्कुल फिनिश प्रोडक्ट है, वो एकदम रॉ मटेरियल है। तो मुझे फिनिश प्रोडक्ट कोई चाहिए होगी तो उसके लिए रॉ मटेरियल उगाना पड़ेगा, उससे फिर रॉ मटेरियल को धागे में, धागे से कपड़े में, कपड़े से स्टिच होके वो पहनने जैसे लाइक कपड़ा बन सकता है, इस तरह से बनेगा। तो इस तरह की रिसोर्सेज की रिक्वायरमेंट होती है अपनी नीड्स को फुलफिल करने के लिए कि मेरी नीड थी कि मैं पहनूं अच्छा, तो वो नीड कैसे फुलफिल होगी, ये पूरी साइकिल चलेगी, ये प्रोड्यूस होगा, फिर आ, वो प्रोड्यूस हुआ हुआ आउटपुट किसी और कंपनी में जाके वो इनपुट होगा, फिर वो जो वहाँ से धागा प्रोड्यूस होगा, धागा जो प्रोड्यूस होगा किसी और कंपनी में जाके किसी और प्रोसेस में जाके धागे से कपड़ा प्रोड्यूस होगा, फिर कपड़े से पूरा सिला हुआ जोड़ा प्रोड्यूस होगा। बहरहाल तो ये रिसोर्सेज की रिक्वायरमेंट होती है हमारी नीड्स को फुलफिल करने में, ठीक है। अब रिसोर्सेज का क्या चक्कर है, देखें इकोनॉमिक्स जो अपने दायरे में जो अब तक बातें कर ली वो ये है कि रिसोर्सेज इंसान की नीड्स और वांट्स है, वो फुलफिल करना चाहता है कि उसकी कोई नीड्स है जो कि मैस्लो की बता दी हायरार्की ऑफ ह्यूमन नीड्स के हिसाब से। उन नीड्स और वांट्स को पूरा करने के लिए उसको कंज्यूम करना जरूरी है, कुछ इस्तेमाल करेगा तो उसकी नीड फुलफिल होगी। वो जो कंज्यूम करना चाह रहा है उसके लिए उसके पास वो चीज़ पहुंचे तो सही, वो डिस्ट्रीब्यूट तो हो उस तक, मतलब उसके करीब, घर के करीब मिलती हो या किसी मार्केट में मिलती हो, और मार्केट में डिस्ट्रीब्यूशन हो किसी चीज़ की, उसके लिए ज़रूरी है कि वो चीज़ प्रोड्यूस तो हो, और वो चीज़ प्रोड्यूस करने के लिए ज़रूरी है उस चीज़ को प्रोड्यूस करने के लिए रिसोर्सेज तो मौजूद हो। और रिसोर्सेज क्या हैं वो आप हमारी नेक्स्ट क्लास के अंदर पढ़ेंगे, चार चार रिसोर्सेज जो है हमारी लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्राइज, तो वो अभी नहीं पढ़ना। बहरहाल इसके अलावा इकोनॉमिक्स अपने दायरे में बेसिक हम अभी Nature of Economic Problem के चैप्टर के अंदर रहते हुए पढ़ रहे हैं। तो हमारा फर्स्ट डे है, फर्स्ट वीडियो है। एजेंट्स इन एन इकोनॉमी का भी आपको पता होना चाहिए। एक, एक, एक पूरी इकोनॉमी में, एक पूरी मईशत में कितने किस्म के लोग होते हैं? तीन किस्म के लोग होते हैं। उन तीन किस्म के लोग बताने से पहले मैं इकोनॉमी का एक और, मतलब इकोनॉमी लफ्ज़ जो है वो एक मुल्क के लिए भी इस्तेमाल होता है। डिपेंड करता है, अगर आप एक मुल्क को उसके बॉर्डर्स के हिसाब से देखना चाहते हो कि यार इसके ये बॉर्डर्स हैं, तो आप उसको कंट्री बोलते हो। एक मुल्क को अगर आप कौम के हिसाब से डिस्क्राइब करना चाहते हो तो आप उसको नेशन बोलते हो। एक मुल्क को आप कंट्रोल के हिसाब से डिस्क्राइब करना चाहते हो कि उसकी आर्मी, उसकी गवर्नमेंट, तो आप उस हिसाब से कहते हो स्टेट का लफ्ज यूज करते हो, S T A T E state. एक मुल्क को आप उसकी कमाई, उसकी प्रोडक्शन, उसकी कंजम्पशन के हिसाब से, मतलब उसकी मईशत के हिसाब से बात करना चाहते हो तो आप मुल्क के लिए वर्ड इस्तेमाल करते हो इकॉनमी। आप कंट्री भी इस्तेमाल कर सकते हो, वो हर जगह फिट हो जाता है, लेकिन जहां जो वर्ड इस्तेमाल होना चाहिए, तो जहां हम इकोनॉमिक्स के अंदर किसी मुल्क की बात करेंगे तो उसको हम इकॉनमी कहेंगे। तो किसी भी इकॉनमी में, एक मुल्क में या पूरी दुनिया को इकॉनमी ले लें, तो किसी भी इकॉनमी में कितने एजेंट्स होते हैं? तीन एजेंट्स होते हैं। इंडिविजुअल लोग, मुझ जैसा, आप जैसा एक इंडिविजुअल बंदा। दूसरी, दूसरा एजेंट कौन है? बिजनेसेस। और तीसरा एजेंट कौन है? गवर्नमेंट। तो ये तीनों एजेंट्स की अपनी नीड्स होती हैं, वांट्स होती हैं, उनको फुलफिल करने के लिए जो प्रोडक्ट्स चाहिए उन प्रोडक्ट्स को बनाने के लिए प्रोड्यूस करना ज़रूरी है और उस प्रोड्यूस प्रोड्यूस करने के लिए रिसोर्सेज ज़रूरी है, ठीक है? और ये करने से क्या होता है, जितनी अच्छी, जितनी कम से कम रिसोर्सेज को इस्तेमाल करके जितनी अच्छी से अच्छी प्रोडक्ट बनाते चले जाएंगे, उतनी ज़्यादा लोगों की, मतलब एजेंट्स ऑफ the economy की उतनी ज़्यादा नीड्स एंड वांट्स फुलफिल होंगे। और जब किसी मुल्क के अंदर, किसी इकोनॉमी के अंदर उसके रहने वालों की नीड्स और वांट्स फुलफिल हो रही होती हैं, तो वहाँ पर इकोनॉमिक वेलफेयर कहलाता है वो, कि लोग खुश हैं, इकोनॉमिक वेलफेयर है मतलब। और इकोनॉमिक वेलफेयर कभी हंड्रेड परसेंट नहीं होता, जीरो परसेंट नहीं होता। दो ममालिक का आपस में कंपैरिजन किया जा सकता है कि एक मुल्क जो है, जो कि अच्छा डेवलप्ड मुल्क है, वो कम डेवलप्ड कंट्री के बनिस्बत ज़्यादा इकोनॉमिक वेलफेयर हासिल कर चुका है, उसका इकोनॉमिक वेलफेयर दूसरे मुल्क से ज़्यादा। मिसाल के तौर पे अगर हमारे मुल्क में मसला ये कि रिहाइश का मसला है या बिजली का मसला है, तो हमारी Economic Problem बिजली की कमी, रिहाइश की कमी, गैस की कमी, पानी की कमी है। किसी दूसरे मुल्क में, किसी हाईली डेवलप्ड कंट्री के अंदर देखा जाए तो उनके वहाँ बिजली और गैस का मसला नहीं है। उनके वहाँ क्या मसला है कि यार फॉर एग्जांपल साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स आ रहे हैं कि डिप्रेशन आ रहा है किसी किस्म का, या अल्कोहल इंटेक बढ़ता जा रहा है सोसाइटी के अंदर, तो उसमें लोग जो है ना बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में जा, जाते जा रहे हैं, या हेल्थ ख़राब हो रही है, कैंसर डायग्नोज हो रहे हैं। तो उनकी Economic Problem ये है कि हेल्थ इश्यूज आ रहे हैं। ये इनकी Economic Problem और उनकी Economic Problem फ़र्क है। वो बहुत अच्छी लिविंग ऑलरेडी कर रहे हैं, लेकिन अच्छी लिविंग करते करते भी उसमें कोई साइकोलॉजिकल इश्यूज आ रहे हैं, या बहुत ज़्यादा ऑटोमेटेड वर्क हो गया, सब रोबोट्स ही कर रहे हैं, तो इंसान को प्रैक्टिकली कुछ अगर करने का नहीं मिल रहा तो वो जो है फरागत के अंदर उल्टे सीधे स्टेप्स ले रहा है लाइफ में, तो वो उनके लिए प्रॉब्लम है, साइकोलॉजिकल इश्यूज हैं। और यहाँ पर बिल्कुल बेसिक हेल्थ के इश्यूज हैं और रहना आम ज़िंदगी गुजारने के लिए जो बिजली चाहिए हर इलाके तक वो भी नहीं पहुँची हुई, तो यहाँ की Economic Problem बहुत लो लेवल के बनस्बत वहाँ के। तो दूसरे डेवलप्ड कंट्रीज़ का जो इकोनॉमिक वेलफेयर है इस कंट्री के बनस्बत बहुत अच्छा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हंड्रेड परसेंट इकोनॉमिक वेलफेयर मिल गया, कभी भी नहीं मिल सकता। उसकी वजह है कि नीड्स, बेसिक नीड्स तो फुलफिल हो ही जाते हैं इंसान के, रोटी कपड़ा मकान फुलफिल हो जाता है, लेकिन उसके बाद उसकी वांट्स कभी ख़त्म नहीं होती। अगर आज बाइक है तो कल गाड़ी चाहिए, कल गाड़ी मिल गई तो और अच्छी फरारी चाहिए, फरारी मिल गई तो शायद फिर उसके बाद हेलीकॉप्टर चाहिए होगा। मतलब मैंने एक जगह पढ़ा था कि बिल गेट्स ने का आर्टिकल था, उसे पूछा गया था कि भाई इस आपको भी कोई शिकायत हो सकती है, तो उसने कहा था अटेंशन। इतना अमीर होने में इंसान ऑब्जर्वेशन में बहुत आता है, मतलब एक नॉर्मल इंसान की ज़िंदगी नहीं गुजार सकता, सड़क पे गोला गंडा नहीं खा सकता वो, तो उसके भी अपने इश्यूज है। हर इंसान की अपनी वांट्स होती है, वो कभी ख़त्म ना होने वाली है। दुनिया लिमिटेड हो गई तो स्पेस में जाके दूसरे वर्ल्ड ढूंढ रहे हैं, ठीक है। So let's move on.
अब आ जाते हैं अहम तरीन तीन सवालात जिनके आंसर इकोनॉमिक्स देती है। एक इकोनॉमिक्स का एक्सपर्ट इकोनॉमिस्ट कहलाता है और उनकी जॉब्स उमूमन फाइनेंस मिनिस्टर के लेवल पे बैठे हैं या स्टेट बैंक का चेयरमैन या सीईओ की पोजीशन है उनकी। तो वो इतने बड़े लेवल पे एक बहुत मैक्रो, मैक्रो मतलब पूरा मुल्क उनको नज़र आ रहा होता है, सारी कैलकुलेशंस उनको पता होती है क्या कितना चल रहा है सब। तो उस लेवल के बंदे होते हैं एक्सपर्ट इकोनॉमिस्ट, ठीक है। उनको किसी भी गिवन कंडीशंस के अंदर इन तीन सवालात के जवाब जितने अच्छे आते होंगे उतना अच्छा मुल्क तरक्की करेगा। वो क्या, उतना अच्छा वो प्लान करेंगे तो ऐसे डिसीजन लेंगे तो मुल्क तरक्की करेगा। क्या प्रोड्यूस किया जाए, कैसे प्रोड्यूस किया जाए और किन के लिए प्रोड्यूस किया जाए। अब मिसाल के तौर पे एक इकोनॉमिस्ट किसी मुल्क का वो गवर्नमेंट को सजेस्ट करता है कि भाई इस दफ़ा के बजट के अंदर आप जो है कम से कम दस खरब रुपए एजुकेशन पे लगाएं। तो उस मुल्क की गवर्नमेंट कहते हैं नहीं इतना बजट नहीं हो, कहेगा यार करना पड़ेगा क्योंकि हमारी फ्यूचर जनरेशन जितनी इनोवेटिव आएंगी तो उतना ज़्यादा हमारे मुल्क के अंदर प्रोडक्शन बढ़ेगी चीज़ों की। जो खाली ज़मीनें बैठी पड़ी हुई हैं, बंजर ज़मीन है, वहाँ पर कोई इनोवेटिव जो है प्रोडक्शन फैक्ट्रीज लगाई जाएंगी। जो चीज़ें पाकिस्तान में नहीं बन रही वो किसी दूसरे मुल्क से इंपोर्ट की जा रही है, वो इंपोर्ट नहीं करनी पड़ेंगी, यहीं बनना शुरू हो जाएंगी। कब होगा ये सब? जब लोगों को यहाँ पढ़ाओगे लिखाओगे। तो ये उसने कहा कि इन्वेस्ट करना पड़ेगा एजुकेशन में, हमारी यूनिवर्सिटीज़ में, रिसर्च के अंदर, सब में। अब ये जब उसका डिसीजन आया, मतलब उसने, उसने सजेस्ट किया कि इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी, क्यों की? क्योंकि उसने गिवन कंडीशन देखी कि एजुकेशन सेक्टर में इन्वेस्टमेंट बहुत ज़रूरी है फ्यूचर जनरेशन्स की तरक्की के लिए। तो उसने क्या बताया, what to produce, the country has to produce good education. वैसे तो एजुकेशन सर्विस एक तरह की, और सर्विस के लिए उमूमन लफ्ज़ यूज़ होता है रेंडर, कि सर्विस दी, कि सर प्रोड्यूस तो हम कहते हैं ना कोई ऐसी चीज़ जिसको फिजिकली हम पकड़ सकते हैं, ऐसा लगता है वो प्रोड्यूस की। लेकिन चलो इकोनॉमिक्स में हम सर्विसेज के साथ भी प्रोड्यूस लिख देते हैं, क्योंकि इकोनॉमिक्स गुड्स हो या सर्विसेज हो दोनों को एक जैसा ट्रीट करके बात करते हैं आगे कि आ, क्या प्रोड्यूस करना है, एजुकेशन के ऊपर इन्वेस्ट करना है। कैसे? अब वो बता रहे हैं कि भाई मीडियम हमारे एजुकेशन का ऐसा होना चाहिए कि रिमोट एरियाज, मतलब दूर दराज के एरियाज जो कि गांव देहात हैं। एक तो होते हैं अर्बन, अर्बन वो एरियाज होते हैं जहाँ पर सिटी, जहाँ पर पॉपुलेशन ज़्यादा है, शहर वाला हिस्सा, और गांव देहात वाले कहलाते हैं rural areas, R U R L, rural. मैं हमेशा इसको रूलर से कंफ्यूज करता था, रूलर तो हमारा स्केल होता है फुट्टा। रूरल एरियाज जो कि दूर दराज गांव देहात वाले इलाके, वहाँ तक एजुकेशन पहुँचे। तो कहा यार वहाँ तक कैसे पहुँचाते हैं, तो टीचर्स ही नहीं है। तो भाई टीचर्स नहीं है तो टीचर्स को ट्रेन करने पे बजट नहीं लगाते, काम करते हैं हम अच्छी अच्छी वीडियोस बना लेते हैं एजुकेशन के और वहाँ एजुकेशन कंटेंट पहुँचाते हैं। तो कहते हैं भाई वहाँ कैसे पहुँचेगा, वहाँ तो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस ही नहीं है। नहीं तो कुछ स्कूल्स के अंदर हम ऐसा सिस्टम कर देते हैं, एलसीडी स्क्रीन वगैरह लगा देते हैं वहाँ पर बच्चे स्क्रीन के थ्रू, और एक एक का दुक्का ट्रेन टीचर भेज देते हैं ताकि वो वहाँ सपोर्ट भी दे सके।
अब कहा कि यार चलो हम वो भी करते हैं, लेकिन लाइव क्लास से कैसे पहुंचेंगे? इंटरनेट भी नहीं है तो इंटरनेट पे भी इन्वेस्ट करना पड़ेगा। तो अब पूरे एजुकेशन के अंदर इन्वेस्ट करने के लिए स्कीम क्या बनी कि भाई पहले तो हमें रिमोट एरियाज तक इंटरनेट की लाइनें पहुंचानी है, और इंटरनेट की लाइनें पहुंचाने के लिए बेस्ट तरीका क्या है, उतना तो बजट ही नहीं है। तो कहा कि यार फिर हम एक काम करते हैं, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप करते हैं, मतलब जो प्राइवेट कंपनीज हैं, जो कि फ़ोन लाइंस की कंपनीज हैं, उनसे बात करते हैं कि वो अपने नेटवर्क को एक्सटेंड करें, अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाएं, इंटरनेट जो है थ्री जी सर्विसेज आगे तक पहुंचाएं, थ्री जी फोर जी सर्विसेज, और उसमें हम उनको अपनी तरफ से फाइनेंशियल सपोर्ट भी देंगे। तो ऐसी कोई पार्टनरशिप कर लेते हैं प्राइवेट कंपनी से, ताकि हमारा बजट हल्का हो जाए इस मामले में, और प्राइवेट कंपनीज भी कहेंगी हाँ ठीक है, बहुत दूर दराज एरिया से तो वैसे ही हमें कोई इनकम नहीं है, तो आपके साथ पार्टनरशिप करके हम इंफ्रास्ट्रक्चर लगा देंगे, कल को कोई इनकम ही आ जाएगी हमें उस इंफ्रास्ट्रक्चर के तहत। तो ये पार्टनरशिप करके इंटरनेट की लाइनें बिछा दी पूरे मुल्क के अंदर, लेट्स सपोज, और आसान नहीं है इतना, लेकिन लेट्स सपोज पूरे मुल्क में लाइनें बिछा दी। अब इलेक्ट्रॉनिक वीडियोस बना के लॉन्च की और वो वहाँ तक पहुँच रही है। तो ये पूरा एक डिसीजन ले लिया गया कि भाई व्हाट टू प्रोड्यूस, उस गिवन बजट के अंदर ऐसी एजुकेशन प्रोड्यूस की जो कि इलेक्ट्रॉनिक मीडियम के सब तक पहुंची, रिमोट एरियाज तक। तो ये इतना आसान नहीं होता, गवर्नमेंट में एक डिसीजन नहीं चल रहा होता, रोजाना की रो, रोजमर्रा लाखों डिसीजन लेने होते हैं। इतने सारे इदारे, हर इदारा अपना अलग काम कर रहा है, कोई इदारा स्पोर्ट्स की तरफ देख रहा है, कोई इदारा हेल्थ की तरफ देख रहा है, कोई एजुकेशन की तरफ देख रहा है, कोई एग्रीकल्चर की तरफ, सबके अपने डिसीजन में गए। मैं तो एक मिसाल दी है खाली, ऐसा नहीं है कि एजुकेशन पे इस साल पूरे मुल्क को एजुकेशन पे इन्वेस्ट करना है तो एक ही एक्टिविटी हो रही है एजुकेशन हो, भाई प्रोडक्शन भी तो करनी है चीज़ों की, कैसे चलेगा मुल्क। तो इकोनॉमिक्स को एक किताब में बंद करने के लिए इतना तो सिंप्लीफाई करना पड़ेगा कि एक वक्त में हम एक ही एग्जाम्पल हैंडल कर सकते हैं, ठीक है। तो आप ये सोचना कि बस इस साल एक सिर्फ एजुकेशन में इन्वेस्ट हो रहा है, तब जाके कोई भी मैं मिसाल दूं, वरना तो करोड़ों मिसालें देनी पड़ जाएंगी कि एक वक्त में एक मुल्क में कितनी चीज़ें हो रही होती है। और इकोनॉमिक्स बहुत कॉम्प्लेक्स subject है इस तरह अगर लेके चले तो, ठीक है। तो ये तीन बेसिक क्वेश्चंस का आंसर दे देता है एक अच्छा इकोनॉमिक्स, जिसने इकोनॉमिक्स अच्छे से पढ़ी हुई है और अच्छा प्रैक्टिशनर है। क्या प्रोड्यूस करना है गिवन हालात के अंदर, कैसे प्रोड्यूस करना है और किन के लिए प्रोड्यूस करना है। अब इकोनॉमिक्स के जो ओवरऑल एक फोकस है वो यह है कि Economic Problem को हल किया जाए। इकोनॉमिक पढ़ते क्यों हैं? ताकि Economic Problem को हल किया जाए। Economic Problem क्या है? लोगों की नीड्स और वांट्स जो कि फुलफिल नहीं हो रही, वो प्रॉब्लम है। उसको हल करने के लिए क्या वो नीड्स और वांट्स फुलफिल की जाए। उन नीड्स और वांट्स को फुलफिल करने के लिए हमें क्या चाहिए? रिसोर्सेज चाहिए। लेकिन अब यहाँ पर एक और मसला है, नीड्स और वांट्स अनलिमिटेड हैं, जबकि रिसोर्सेज जिनके जरिए कुछ प्रोड्यूस होंगे गुड्स या सर्विसेज, वो रिसोर्सेज लिमिटेड हैं। तो कभी भी ऐसा नहीं हो सकता कि तमाम नीड्स और वांट्स फुलफिल हो जाए, क्योंकि एक वांट फुलफिल करोगे तो अगली खड़ी हो जाएगी। तो ये हमेशा Economic Problem रहेगी। लेकिन फ़र्क इतना है कि किसी मुल्क में Economic Problem बहुत बड़े दर्जे की होगी, किसी मुल्क में Economic Problem थोड़े छोटे दर्जे की होगी। मिसाल के तौर पे एक मुल्क है, उसकी प्रॉब्लम यह है कि भाई उसके जो समर वेकेशंस हैं उसमें इतने वाटर पार्क्स नहीं है बच्चों के एंजॉय करने के लिए। दूसरी तरफ एक मुल्क है जिसके प्रॉब्लम है कि समर वेकेशंस का वक्त आता है और बच्चों को तो बिजली ही नहीं मिलती घर पे। तो एक ही Economic Problem बहुत हाई लेवल, मतलब बहुत बड़ी प्रॉब्लम है बिजली ना मिलना, क्यों कुछ भी नहीं कर सकते। और दूसरी तरफ यह है कि स्लाइड्स नहीं लगानी है, वाटर पार्क्स बढ़ाने हैं, इंटरटेनमेंट का मजीद सामान प्रोवाइड करना है, तो वो भी Economic Problem है क्योंकि नीड है लोगों की, वांट है कि भाई प्लेजर मिले, लेकिन वो फुलफिल नहीं हो पा रहा। पहले जितना, अ, पहले से लगा हुआ है बस उससे बोर हो गए, अब नई चीज़ें चाहिए, तो वो नई चीज़ें इंप्लीमेंट करनी है गवर्नमेंट है, तो वो उनकी प्रॉब्लम है। और यहाँ दूसरी तरफ क्या है कि बिजली नहीं है। तो दो ममालिक की प्रॉब्लम्स अलग अलग होती हैं, बड़ी छोटी, तो Economic Problem is always there. लफ्ज़ स्कार्स का मतलब भी समझा दूं, कमी, स्कारसिटी का मतलब होता है कमी। तो जब आपकी अनलिमिटेड वांट्स हैं तो उनकी बनिस्बत रिसोर्सेज लिमिटेड है, तो आप कहोगे रिसोर्सेज में हमेशा कमी मौजूद होगी, मतलब रिसोर्सेज हमारी स्कार्स होंगी या रिसोर्सेज में स्कारसिटी होगी, ठीक है। तो Economic Problem क्या है कि एक इकोनॉमी में, एक मुल्क के अंदर, एक मईशत के अंदर रिसोर्सेज जो हैं वो लिमिटेड है, स्कार्स हैं, कम है, जबकि नीड्स और वांट्स अनलिमिटेड हैं। किन की नीड्स और वांट्स? उस मुल्क के इकोनॉमिक एजेंट्स की। इकोनॉमिक एजेंट्स कौन? इन, कोई भी फर्द वाहिद, कोई फैमिली, हाउस होल्ड या इंडिविजुअल, ये एक एजेंट हो गया। दूसरा एजेंट बिजनेसेस और तीसरा एजेंट गवर्नमेंट। तो इकोनॉमिक एजेंट्स की नीड्स और वांट्स अनलिमिटेड हैं, जबकि उनको नीड्स और वांट्स को फुलफिल करने के लिए रिसोर्सेज चाहिए, वो लिमिटेड है। तो इसलिए Economic Problem स्टैंड करती है हमेशा, और उस Economic Problem को कम से कम करने के लिए इकोनॉमिस्ट हर गिवन सिचुएशन पे ये डिसाइड करते हैं क्या प्रोड्यूस करना है, कैसे प्रोड्यूस करना है और किसके लिए प्रोड्यूस करना है, ताकि Economic Problem क-, कम से कम होती चली जाए। हर अगले साल पिछले साल से Economic Problem निस्बतन कम हो। थैंक यू वेरी मच, इंशाल्लाह see you in the next class. ये बिल्कुल बेसिक्स थे इसलिए इतनी लंबी क्लास हो गई।